ओम अथ अध्यात्म रामायने उत्तरकांडः प्रथमस्सर्गः भगवान राम के यहाँ अगस्त्यादी मुनिश्वरों का आगमन और रावणादी राक्षशों का पूर्वुचरित्र सुनाना जयतिरगु वैशतिलकह कौशल्या हृदयनन्दनो रामह दशवदन निधनकारी दाशरतिही पुंडरी काक्षः पारवत्यु भाच अथरामह किमकरोत कौशल्यानन्द वर्धनह हत्वा मृधे रावणादीन राक्षशान भीम विक्रमह अभिशिक्तस्त्वयोध्यायां सीतयासहरागव माया मानुषतां प्राप्य कति वर्शानि भूतले स्थितवान लीलयादेव परमात्मासनातना अत्यजन्मानुषम्लोकं कथमंते रघूद्वः एतदाख्याहि भगवन स्रद्धधत्यामम प्रभो कथापियूषमास्वाध्य तृष्णामेति ववर्धते रामचंद्रस्य भगवन भुरूहि विस्तरशह कथाम् श्री महादेव वाचो राक्षसानां बधं कृत्वा राज्ये राम उपस्थिते आययुर्मुनयह सर्वे श्री रामम भिवन्धितुम् विश्वामित्रो सितह कण्वो दुर्वासा भिगुरंगिराहा कश्यपो बामदेवो तृस्तता सप्तर्शयो मलाहा अगस्त्याह सहश्य इस्च मुनिभीह सहितो भ्यगात् द्वारमासाद्यरामस्य द्वारपालमताब्रवित। ब्रुहिरामाय मुनयह समागत्यो भिस्थिताह अगस्त्याप्रमुकाह सर्वे आशीर्भिरविनंधितुम् प्रतिहारस्ततो राममगस्त्यवचनाद्रुतं नमस्कृत्याब्रविद्वाक्यं विनयावनतह प्रभुं। कृताञ्यलिरुवाचेदमगस्त्यो मुनिभीसह देवत्वत्दर्षनार्थाय प्राप्तो बहिरुपस्तितह। तमुबाचद्वारपालम् प्रवेषय यतासुखं। पूजिताबिभिशुर्बेष्म नानारत्न भिभूषितं। दिष्ट्वारामो मुनिन्षी घ्रम प्रत्युत्थाय कृतांजली पाद्यार्ग्यादि विरापूज्य गाम्नि वेद्य यताविधी नत्वा तेभ्यो ददु दिभ्यान्यासनानि यतारहतः उपविष्टाहा प्रहिष्टास्य मुनयो राम पूजिताहा संप्रिष्ट कुषलाह सर्वे रामं कुषलम अब्रुबन कुषलम ते महाबाहो सर्वत्र रगुनन्दना दिष्ट्ये दानीम प्रपश्यामो हताशत्रु मरिंदमा नहि भारह सते राम रावनो राक्षसेश्वरह सधनुस्त्वम्हि लोकांस्त्रीन बिजेतुम्शक्त एवही दिष्ट्यात्वयाहताहसर्वे राक्षसारावनादयह सैह मेतन महाबाहो रावनस्यो निवरहनम असैह मेतत्संप्राप्तं रावनेरियनिशूदनम् अंतकप्रतिमाहसर्वे कुम्भकरणादयो मृधे अंतकप्रतिमैर्वानेरहतास्ते रघुसत्तमाव दत्ताचे यंत्वयास्मागं पुराई हवय दक्षिना हत्वारक्षोगनां संख्ये कृतकृत्योध्यजीवसी शुरुत्वातु भाशितं तेशां मुनीनां भावितात्मनां विस्मयं परमं गत्वा रामह प्राण्जलिरब्रवित् रावनादी नतिक्रम्य कुम्भकरनादी राक्षतान त्रिलोक जैनो हित्वा किम्प्रशंषत रावनिम् ततस्तद्वचनं शृत्वा राघवस्यो महात्मनह कुम्भयो निर्महातेजा रामं प्रीत्याबचो ब्रवित् श्रणु रामय था बृत्तम् रावने रावनस्यचो जन्म कर्म बरादानं संक्षे पाद्वदतो ममां पुरा कृत युगे राम पुलस्त्यो ब्रम्हनाह सुतह तपस्तप्तुम्गतो विद्वान्मेरो पार्श्वं महामतिही त्रिनविंदो राश्रमे सव न्यवसन्मु निपुंगवह तपस्तेपे महाते जाह स्वाध्याय निरतह सदा तत्राश्रमे महारम्ये देवगंधर्वकन्यकाह गायंत्यो नंदृतुस तत्र हसंत्यो बादयंतिचो पुलस्त्यस्या तपो बिगनं चक्रुहू सर्वा अनिंदिताह ततह कृध्धो महातेजा ब्याजाहारबचो महतु यामे द्रिष्टि पथं गच्चेत सागर्भं धार इश्यदे ताह सर्वाह शापसं बिगना नातं देशं प्रचक्रमुहू। त्रिनविंदो स्तुराजरुषे कन्यातन्नाश्रणोद्वच विचचारमुने रग्रे निर्भयातं प्रपश्यते। बभुव पांडुरत नुर्भ्यंजितांत हो शरीरजा। द्रिष्ट्वा सादेह वैवर्णयं भीता पितरमन्वगात। त्रनविंदुष्चतां द्रिष्ट्वा राजरुषि रमित अध्युतिह। ध्यात्वा मुनिकृतं सर्व मवैद विज्यान चक्षुषा। ताम कन्याम मुनिवरियाय पुलस्त्याय ददौपिता। ताम प्रग्रिया ब्रवीत कन्याम बाढमित्ये वसद्विजह। शुष्रूशन पराम् द्रिष्ट्वा मुनिही पृतो ब्रवीद्वचह दास्यामि पुत्रमे कंते उहयोर बैशवर्धनं। ततह प्रासूतसा पुत्रम पुलस्त्यालोक विष्रुतं विष्रवा इति विख्यातह पौलस्त्यो ब्रह्म बिन्मुनिही। तस्यशीलादिकंद्रिष्ट्वा भरद्वाजो महामुनिही भारियार्थं स्वाम् दुहितरं ददव विष्रवसे मुदा। तस्याम् सपुत्रह संजग्ये पौलस्त्यालोक सम्मतह पित्रितुल्यो वैश्रवणो ब्रह्म्हनाचानु मोधितह। ददव तत्त पसातुष्टो ब्रह्म्हातस्मै बरंशुभं मनो भिलशितंतस्या धनेशत्व मखंडितं। ततो लब्धवरह सोबि पितरं द्रष्टुमागतह पुष्पकेण धनाध्यक्षो ब्रह्म्ह दत्यन भास्वता। नमस्कृत्यात्पितरं निवेध्यतपसहफलं प्राहमे भगवान ब्रह्म्हा दत्वा बर्मनिंदितं। निवासायचमे स्थानं दत्तवान परमेश्वरह ब्रुहिमे नियतं स्थानं हिम्सायत्रनकस्यचित। विश्रवा अपितं प्राह लंका नाम पुरीशुः राक्षसानाम निवासाय निर्मिता विश्वकर्मना। त्यक्त्वा विष्णु भयाद्दैत्या विविशुस्ते रसातलं सापुरी दुस्प्रधर्शान्येर मध्ये सागरमास्थिता। तत्रवासाय गच्चत्वं नान्येहि साधिस्थिता पुरा। पित्रादिष्टस्त्वस उगत्वा तांपुरीम धन दो विषत। सतत्र सुचिरं काल मुवास पित्रिसम्मतह कस्यचित्वतकालस्य सुमाली नाम राक्षसह। रसातलान्मर्थ्यलोकं चचारपिषितासनह ग्रित्वातनयाम कन्याम साक्षाद्देवीमिवश्रियं। अपश्यद्धनदंदेवं चरंतंपुष्पकेणसह हिताय चिंतयामास राक्षसानाम् महामनाह। उवाचतनयाम्तत्र कैकसीम्नामनामतह बत्से विवाहकालस्ते यववनंचाति वर्तते। प्रत्याख्यानाच्यभीत इस्त्वं नौबरैर ग्रियसे शुवे। सात्वं बरय भद्रंते मुनिं ब्रह्मकुलोद्भवं। स्वयमेवतत पुत्रा भविश्यंति महाबलाह। इद्रिशाह सर्वशोवाध्या धनदेन समाहा शुभे। तथेति साश्रमं गत्वा मुनेर ग्रेव्यवस्थिता। लिखंती भुवम ग्रेण पादे नाधो मुखी स्थिता। ताम प्रिच्चन मुनिह कात्वं कन्यासि वरवर्णिनी। साब्रवित प्रांजलिर ब्रह्मन ध्याने नग्यातु मरहसी। ततो ध्यात्व मुनिह सर्वं ग्यात्वातां प्रत्यभाषत। ज्यातं तवाभिलशितं मत्तह पुत्रान भीप्ससे। दारुनायां तुबेलायां आगतासि सुमध्यमे। अतस्ते दारुनव पुत्रव राक्षशव संभविश्यतह। साब्रवीन मुनिशार्दूल त्वत्तो प्यवं विधव सुतव। तामाह पश्यमोयस्ते भविश्यति महामतिह। महाभागवतह श्रीमान रामभक्त्ये कतत्परह। इत्युक्तासातताकाले शुशुवे दशकंधरं। रावणं विशति भुजं। दशशीर्षं सुधारुणं। तदरक्षो जातमात्रेण। चचालच बसुंधरा। बभु बुर्नाशहे तूनि निमित्तान्यकिलान्यपी। कुम्भकर्नस्ततो जातो महा पर्भत सन्निवह। ततह शूर्पनखानाम जाता रावण सोदरी। ततो बिभीषणो जातह शान्तात्मा सोम्यदर्षणह। स्वाध्याई नियताहरो नित्यकर्म परायणह। कुम्भकर्नस्तुदुष्टात्मा ज्विजान्संतुष्टचेतसह। भक्षयन रिशिशंगांस्य विचचारातिदारुणह। रावणो पिमहासत्वो लोकानाम भयदायकह। बब्रिधे लोकनाशाय यामयोदेहिनामिव। रामत्वं सकलांतरस्थमभितो जानासि विज्ञान द्रिक। साक्षी सर्वहृदिस्थितोहि परमो नित्योदितो निर्मलह। त्वम् लीलामनुजागृतिही स्वमहिमन् मायागुनैर्नाज्यसे। लीलार्थं प्रतिचोदितोद्यभवता वक्षयामिरक्षोद्भवं। जानामिके वलमनंतम चिंत्यशक्तिम्। चिन्मात्रमक्षरमजं विधितात्मतत्त्वं। त्वाम् राम गूधनियरूपमनुप्रवित्तो मूधोप्ययं भवदनुग्रहतस्चरामी। एवं बदन्तमिनवश पवित्रकीर्तिही। कुम्भोद्भवं रघुपतिही। प्रहसन्बभाशे। मायाश्रितं सकलमेत दनन्यकत्वान। मत्केर्तनं जगति पापहरं निवोधो। इतिश्रीमत अध्यात्मरामयने। उमामहेष्वरसंबादे। उत्तरकांडे। प्रतमस्तर्गह। उत्तरकांडे।